राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको नीमड़ी की कहानी सुनाने जा रही हूँ। कहानी सुनने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जय हो नीमड़ी माता की ज़रूर लिखें। कहानी इस प्रकार है। एक बार एक गांव में एक साहूकार पति पत्नी थे। उनके सात बेटे थे। छह बेटों का विवाह हो चुका था। जब सातुड़ी तीज आती तो साहूकारनी अपने बेटे की बहुओं के साथ नीमड़ी माता की पूजा करती थी, जल सींचती थी, कहानी सुनती और व्रत रखती थी। उसी नीमड़ी के नीचे एक सर्पणी रहती थी। उन्हीं दिनों में वह भी वहीं अंडे देती थी, लेकिन साहूकारनी के द्वारा जल सींचने से सर्पणी के अंडे गल जाते थे और सर्पणी के बच्चे मर जाते थे। तब सर्पणी दुसीस देती थी कि जैसे मेरे बच्चे मर गए वैसे ही जिसने यह पानी इस नीमड़ी में दिया है उसके भी बच्चे मर जाएं। इस तरह हर साल साहूकारनी का एक बेटा मर जाता था। साहूकारनी हर साल उसी नीमड़ी की पूजा तीज व्रत में करती थी और सर्पणी भी उन्हीं दिनों में वहाँ अंडे देती थी। इस तरह छः साल में सर्पणी के अंडों का नुकसान होता गया और वह दुशीस देती गई और हर साल साहूकारनी का एक बेटा मरता गया। इस तरह साहूकारनी के छह बेटे मर गए। साहूकार पति पत्नी अपनी छह बेटों की विधवाओं को देखते तो पूरे समय रोते रहते थे। फिर साल भर बाद सातवें बेटे की शादी एक पढ़ी लिखी लड़की के साथ हुई। शादी के बाद जब पहली तीज का व्रत आया तो फिर से साहूकारनी ने अपने सातवें बेटे की बहू के साथ उसी नीमड़ी की पूजा करने लगी। तो नई सातवीं बहू ने कहा कि सासू माँ, हम इस नीमड़ी की पूजा नहीं करेंगे। हम तालाब की पाल से मिट्टी घर लाएंगे और उस मिट्टी में नीमड़ी की डाली लगाकर पूजा करेंगे, क्योंकि हो सकता है कि इस नीम की जड़ में कोई जीव जिनावर हो, हम जब उसमें जल देंगे तो उसको इससे नुकसान होगा। तब सासू ने ऐसा ही किया। तालाब की पाल से मिट्टी मंगवाई गई, फिर उस मिट्टी में नीम की डाली रोपी गई। दो तलाइयाँ बनाई जिसमें एक में तालाब का जल डाला और एक में कच्चा दूध डाला और नीमड़ी माता का नाम लेकर साहूकारनी ने व सातवीं बहू ने पूजा की। घर में सुख समृद्धि और अखंड सुहाग की कामना की। तभी वहाँ सर्पणी बिल में से बाहर निकलकर आई और वह सातवीं बहू से बोली, बेटी, तूने इस बार मेरे अंडों को बचा लिया। तेरी सास हर साल इस नीमड़ी की पूजा करती थी तो इसमें जल भी सींचती थी। उन्हीं दिनों में मेरे अंडे भी होते थे। तेरी सास के जल देने से मेरे अंडे गल जाते थे।
हर साल मेरे बच्चे मर जाते थे, लेकिन इस बार तूने मेरे बच्चों को बचा लिया। मैं तुझसे बहुत प्रसन्न हूँ, तू कोई वर मांग ले। तब सातवीं बहू ने कहा कि हे सर्पणी देवी, मेरी सास से अनजाने में गलती हो गई, उन्हें आप माफ़ कर दीजिए। आप मेरे छह जेठों को जीवन दान दे दीजिए। तब सभी जेठों को सर्पणी ने जीवन दान दे दिया और सदा सुखी रहो का आशीर्वाद देकर सर्पणी वापस बिल में चली गई। उस दिन साहूकारनी अपनी सातवीं बहू के पैर पकड़ लेती है। तब सातवीं बहू ने कहा कि सासू जी, गंगा उल्टी नहीं बहती है, मैं आपके पाँव लगूंगी, आप नीमड़ी माता के पाँव लगो। तब सभी छहों बहुओं ने भी नीमड़ी माता की पूजा की और अखंड सुहाग मांगा। हे नीमड़ी माता, जैसे सातवीं बहू के ऊपर आप प्रसन्न हुई, वैसे सबके ऊपर होना, कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिछड़े नाम तेरे भंडार में भरे। तो आज मैंने आपको नीमड़ी माता की एक पौराणिक कहानी सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके पुण्य कमाएं। धन्यवाद।